जय श्री हरि भक्तों, मेरा नाम है युधिष्ठिर, आप सभी का स्वागत है हमारे चैनल आत्मा के सफर में। देखिए, एक बहुत ही सुंदर कमेंट आया, उस पर थोड़ा सा विचार विमर्श करके मैं ये वीडियो बना रहा हूँ और हो सके तो आप ज़रूर सुने इस विषय के बारे में कि क्योंकि उनका कहना है कि मेरे जीवन में काफ़ी दुख है, वो बार बार परेशानी आ रही है, दुख आ रहा है, इसका कोई समाधान बताएं। देखिए, एक मनोवैज्ञानिक दृष्टिकोण से भी देखते हैं जो जन समुदाय में चारों तरफ विस्तृत रूप से फैला हुआ है और एक आध्यात्मिक रूप से इसका इसको समझने की कोशिश करते हैं। देखिए, जन समुदाय में जो फैला है दृष्टिकोण कि बार बार जो दुख आ रहा है उसका क्या प्रतिबिंब बनता है अपने स्वयं के जीवन में। देखिए, काफ़ी लोग क्या करते हैं, एक बहुत ही मेजर मेजर जो परेशानी होती है अर्थात तो दुख का कारण बनती है, वो आप अगर समझ पाते हैं तो इस दृष्टिकोण को थोड़ा सा बदलने की जरूरत होगी आपकी दिशा में। अब वे कैसे इस चीज़ को थोड़ा सा अच्छे से समझने की कोशिश करते हैं। देखिए, अगर किसी व्यक्ति के जीवन में दुख आया है, समझते परेशानियां आई है, अब अकस्मात कोई ऐसी ऐसी दुर्घटना हुई है, ऐसी परिस्थिति में बदलाव हुआ है कि उसके जीवन में उथल पुथल सी हो गई है चारों तरफ, तो ऐसी स्थिति में क्या होता है कि अब एक सामान्य जन क्या करता है कि उस स्थिति के बारे में बारंबार विचार किया जाता है, बार बार सोचता रहता है गंभीर कि अब क्या होगा, कैसे होगा, क्या रूपांतरण होगा जीवन में। तो इस प्रकार का दृष्टिकोण में बार बार अपने दिमाग में महसूस करता रहता है कि क्या अब वापस से ये जी, जीवन की दशा सरल हो पाएगी या नहीं हो पाएगी। इस पर कम से कम वह लगभग नौ नौ दस दस घंटे बारह घंटे विचार विमर्श में निकाल देता है। तो ये सबसे बड़ी परेशानी का कारण ही यही है। देखिए, जो आपके जीवन में बीत चुका है अब आप उसको बदल तो सकते नहीं है। जो घटना घटित होने वाली थी अब उसको नहीं तो आप में रोकने की सामर्थ्य है और ना आप उसमें चेंज कर सकते हैं। लेकिन और लेकिन अब एक चीज़ आप सुधार जरूर कर सकते हैं। आपको पता है कि ऐसी चीज़ हो चुकी है तो अब उस पर अधिक विचार ना करके अगर आप किसी और दिशा में कार्य करते रहते हैं, अगर किसी और दिशा में कार्य करते रहते हैं तो मान के रखिए आपके जीवन में जो वे दुख आया था उतनी ही तेजी से चला जाएगा जितनी तेजी से वह आया था। इस चीज को आपको समझना पड़ेगा। देखिए, अधिकांश तक क्या होता है कि काफी लोग ये गलती करते हैं कि उनके जीवन में परिस्थितियां बदलती है और ये जीवन का पहलू ऐसा ही है, संसार में जो जन्म लेता है हंड्रेड एंड वन परसेंट यहाँ पर आपको दुख मिलने वाला है। एक समय तक रहेगा कि आप सोचेंगे कि मेरे बचपन में काफ़ी सारा सुख था, जब मैं स्कूल समय में था, कॉलेज समय में था, काफ़ी सारा मेरे जीवन में सुख था, लेकिन तत्पश्चात ही अकस्मात ऐसा दुख आया है, गृहस्थी में जिम्मेदारी ऐसी बड़ी है कि ये, ये, ये जीवन ये जीवन जीना आप थोड़ा दुखदायी हो गया है, ऐसा विचार विचार शैली हो गई है। लेकिन आपको ये चीज़ समझनी पड़ेगी कि एक समय के पश्चात हर जीवन की प्रक्रिया में बदलाव होना जरूरी है, अन्यथा एक ही जगह समय ठहरता है। अगर कोई व्यक्ति अपने जीवन में परिवर्तन नहीं करता है तो सोचिए उसकी स्थिति किस दशा में जानी जा सकती है।
इस विषय पर विचार सभी लोगों को करना बहुत ही आवश्यक है। अब इस पर सबसे अच्छा सुझाव यही होता है कि आपको अपनी परिस्थिति के अनुसार ढल जाना चाहिए। अर्थात जैसा अभी समय चल रहा है वर्तमान समय में, उस समय में थोड़ा बहुत बदलाव होता है हर समय में, क्योंकि अगर आप सोचते हैं कि वर्तमान समय की हम बात करते हैं कि जैसे कि अभी जो समय बदलाव का है, अभी बदल रहा है समय, स्थिर नहीं है, बदल रहा है और बदल, बदलने का भी जो गति है वो बहुत तेजी से बदल रहा है। आप देख सकते हैं कि पाँच या छः दस साल के अंदर जो परिवर्तन हुआ है अब पूरी दिशा की ओर, टेक्नोलॉजी से लेकर संसाधनों की ओर से लेकर सब तरह से लेकर घर के रिश्तों में लेकर, यानी रिश्तेदारों से लेकर सब चीज़ों में ये बहुत ही तेज़ी से बदलाव हुआ है। आप देख सकते हैं कि किस प्रकार से दस दस या पाँच सालों के भीतर इतना टेक्नोलॉजी का विस्तार हुआ है, जिसमें कि लोगों के जीवन में भी काफ़ी बड़ा मेजर फर्क पड़ा है। लोगों के रिश्तों में अब जो सुधार होने वाला था वो नहीं और बिगड़ गए, क्योंकि अब ऐसी स्थिति हो चुकी है कि अब अब एक हर एक मनुष्य अपने तक सीमित हो गया। अब अपने तक सीमित हो गया, उसकी जो कार्य प्रणाली थी अपने परिवार और सदस्यों के तक ही सीमित है, अब ज़्यादा भी बढ़ाना नहीं चाहता है। अब इसी ये सबसे बड़ा दुख का कारण बन रहा है। देखिए एक चीज़ है, आपको मैं इस चीज़ को समझाने की कोशिश करता हूँ, थोड़ा आप इस चीज़ को थोड़ा ध्यान से सोचिए, मैं आपसे कहना क्या चाह रहा हूँ। देखिए एक चीज़ है, यानी आपको मैं बताता हूँ कि नास्ति सूक्त है, उसमें परम ब्रह्म का परमात्मा का विवरण दे रखा है कि किस प्रकार से था। अब देखिए मैं आपको वह चीज़ थोड़ा अच्छे से बताने की कोशिश करता हूँ, आप थोड़ा उस पर विचार विमर्श जरूर करना कि ये जो संसार है, ये पहले संसार था क्या, क्या अंतरिक्ष था, क्या आकाश था या पाताल था? ये पृथ्वी थी उस समय, ये ग्रह थे, चांद सितारे सूर्य थे, यहाँ पर कुछ भी नहीं था। ये उसमें लिखा हुआ है हंड्रेड एंड वन परसेंट, आप जाके चेक कर लीजिएगा कि उस, इस, उस समय कुछ भी नहीं था। और वहां पर निर्गुण ब्रह्म की बात की हुई कि चारों दिशाओं की ओर जल ही जल था, जल ही जल था, चारों ओर दिशाओं में जल ही जल विद्यमान था। अब देखिए ऐसी दशा में क्या था, निर्गुण ब्रह्म की बात हो रही है। फिर आया था उसके बाद हिरण्यकश्यपु, जिसने भाई इस पूरे संसार में यानी स्वयं परमात्मा बनने, स्वयं भगवान बनने के लिए एक हाहाकार मचा दी। उसी के फलस्वरूप परमात्मा ने अवतार अवतार लेना शुरू किया फिर धीरे धीरे ऐसी स्थिति में। और एक सामंजस्य सूक्त है, सामंजस्य सूक्त में क्या कहा गया है कि मनुष्य को मनुष्य मनुष्य से प्रेम करना जरूरी है बहुत, अर्थात मानव को मानव से किस प्रकार से व्यवहार करना चाहिए, किस प्रकार का चरित्र होना चाहिए, ये उसमें विशेष विवरण दे रखा है। परमात्मा की एक प्रकार से ये आवाज है कि मेरे द्वारा जो मानव बनाया गया है वे सभी से घनिष्ठ प्रेम करे, व्यवहारिक रूप से चरित्रवान बने और सभी लोगों को जैसे आपका संबंध, जैसे एक माँ का पुत्र से संबंध होता है, पिता का पुत्र से होता है, भाई का भाई से होता है, उस प्रकार का संबंध प्रत्येक व्यक्ति के अंदर कहा गया कि इस प्रकार के, इस प्रकार का मानव बनाया था परमात्मा ने उस समय। लेकिन धीरे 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 समय की मार ऐसी पड़ी कि आज दशा देख लीजिए, स्थिति कहाँ तक पहुँच चुकी है। इसलिए परिवर्तन हर समय में अलग अलग दिशाओं में होता रहता है। अब आपको थोड़ा दृष्टिकोण चेंज इसका बदलना पड़ेगा कि आपको अपने जीवन में अगर दुख को यानी बहुत कम समय तक रखना है तो उस पर विचार विमर्श ना करके अगर अपनी बुद्धि को किसी और कार्य में आप न, न, और कार्य में लगा देते हैं तो क्या होता है इस दिशा में कि आप आपका सारा जो आपकी सारी जो परियोजनाएँ होती है, दिमाग में चल रहे विचार होते हैं, भाव होते हैं, उस कार्य की ओर लग जाते हैं। और ऐसी स्थिति में क्या होता है कि आपके वे कार्य बनने लग जाते हैं जो आप जिस दिशा में जा रहे हैं और धीरे धीरे वे दुख अपना आप भूल जाते हैं आप। अब देखिए दूसरा आध्यात्मिक रूप से इसको समझने की कोशिश करते हैं। अब देखिए, अब आध्यात्मिक रूप से समझने की कोशिश में हम क्या करेंगे कि इसको कैसे समझना चाहिए कि अगर आपके जीवन में बारंबार दुख आ रहे हैं, परेशानियां आ रही है, तो ये सबसे बड़ा कारण क्या होता है कि आखिरकार क्यों आ रहे हैं। देखिए, आखिरकार इसलिए आते हैं कि आपने अपने जीवन में कुछ ऐसा बदलाव किया है जिससे के कारण से कुछ पाप कर्म आपके कटते हैं, बहुत ही तेजी से कटने लगते हैं। कैसे कि आप अपने जीवन में नाम को जोड़ देते हैं, प्रभु के नाम का सुमरण करने लग जाते हैं। अध्यात्म जगत में आप प्रभु से जुड़ जाते हैं, प्रभु को बार बार सुमरण करते हैं। तो ऐसे में क्या करता है कि परमात्मा की जब दृष्टि एक साधक पर पड़ती है मनुष्य में, तो वे क्या प्रहार करते हैं। प्रहार किस पर? आप पर नहीं, आपके अंदर बैठे हुए सारे दुश्मनों पर। दुश्मन कौन है? जो आपके आंतरिक विकार हैं, काम, क्रोध, मद, लालसा, ईर्ष्या, दय, ये जो अंदर विद्यमान होते हैं, इन पर प्रहार करते हैं हमें। अब वे धीरे धीरे करके इनको खत्म करने की कोशिश करते हैं। इसके फलस्वरूप आपके भीतर से एक वेदना वेदना निकल के आती है, बार बार करुण वेदनाएं निकल के आती है। आप दुखी होते उस समय वो चीज़ों को सोच सोच के जो बा जो घटित हो चुकी है। ऐसी स्थिति में क्या होता है कि आप अपने मार्ग पर चलते रहिए, आध्यात्मिक मार्ग पर जो जैसा कि आपने बना रखा है और जैसा कि आपने उसे अपना रखा है, उस मार्ग पर चलते रहिए। अब ऐसी स्थिति में क्या होता है कि एक समय पश्चात ये भी शांत हो जाते हैं। अब ऐसी स्थिति में देखिए दोनों ही कंडीशन में किस चीज़ की परीक्षा होती है। यहाँ पर होती है एक साधक की, एक मनुष्य की धैर्य की और सहनशीलता की शक्ति की परीक्षा होती है। मान के रखिए अगर जो साधक, जो व्यक्ति इस स्थान पर, इस समय अंतराल पर एक जगह स्थिर होकर बिल्कुल स्थायित्वपन में, यानी स्थायीपन यानी कैसे कि अपने भीतर का स्थायीपन, अपने कार्यों का नहीं, भीतरी स्थायित्वपन होना चाहिए। आपकी मन की चंचलता, आपके भीतर जो उठ रहे विचारों, उन पर स्थायित्वपन आना चाहिए। यानी वे रोक देने चाहिए कि इस समय जो हो रहा है परमात्मा की देन से ही हो रहा है, इसमें आपका कोई हाथ नहीं है, आप केवल और केवल निमित्त मात्र हैं। अगर आप ऐसा विचार, ऐसी दृष्टिकोण रखते हैं तो हर प्रकार से आपके जीवन में आप जो दुख देखते हैं वो दुख आपको लगेगा बिल्कुल भी नहीं। क्यों? क्योंकि आप ये सोचेंगे कि कुछ ना कुछ ऐसी प्रक्रिया में सुधार होने वाला है, ऐसा आपके जीवन में सुधार होने वाला है जिसके फलस्वरूप आज आपको ये दुख देखना पड़ रहा है। क्योंकि दुख आते इसलिए है कि आपके जीवन को और बेहतर बनाया जा सकते, यानी आपके जीवन को और बेहतर बनाया जा सके, इसीलिए दुख आते रहते हैं बार बार। इससे क्या होता है, इससे जो मनुष्य है वह परिपक्व होता है समाज के, और समाज के जो परिवर्तन हो रहा है, जैसा समाज बन रहा है उस प्रकार से एक मनुष्य परिपक्व होता रहता है और अपने भीतर सहन शक्ति बढ़ती है, ईर्ष्या का भाव कम होने लगता है और क्रोध इत्यादि ऐसी चीज़ों पर अगर आप कंट्रोल कर लेते हैं ऐसी स्थितियों में तो क्या होता है कि आपके जीवन में आप एक ऐसे मनुष्य बन जाते, तत्पश्चात एक ऐसे मनुष्य बन जाते जैसे कि कहा जाता है ना कि घर में एक मुखिया होता है जो हर प्रकार के फैसले वे दिया करता है। क्यों? क्योंकि उसमें समझ अधिक है, समझ अधिक है, अच्छे फैसले किया करता है, हर कार्य में एक रणनीति होती है जिसका परिणाम बहुत अच्छा हुआ करता है। इसलिए इस प्रकार का मनुष्य बनने में भी थोड़ा समय लगता है, क्योंकि एक मनुष्य का अनुभव होता है ऐसी स्थितियों में। इसलिए आप सोचें इस कि जो भी मानव के भीतर दुख है, परेशानियों का जो कि एक घेराव बना रहता है, वे क्यों बना रहता है कि आपको स्वयं को संघर्ष करना पड़ेगा इस स्थिति में, और ये आपके लिए होता है, आपको मजबूत बनाने के लिए और आपके जीवन को और बेहतर बनाने के लिए। अगर आप अपना स्वयं का दृष्टिकोण थोड़ा बदलेंगे और इस पर थोड़ा ज़्यादा विचार विमर्श नहीं करेंगे कि दुख आया तो क्यों आया, ज़्यादा गिनती लगाने की कोई भी ज़रूरत नहीं है इस स्थान पर। क्यों? देखिए, मेरा जो मानना है मैं आपको बता देता हूँ। अगर आपके जीवन में विधाता ने कुछ लिख दिया है, क्यों नियति ने जो आप प्रमाणित कर दिया है कि आपको आपके साथ होके रहेगा, विधाता ने लिख दिया आपके लेखनी में, तो उसमें कोई भी बदलाव नहीं कर सकता। आप स्वयं बदलाव नहीं कर सकते, कोई भी देवी देवता बदलाव नहीं कर सकता। जो आपको मिलना है वह फलस्वरूप आपको मिल के ही रहेगा। कैसा भी परिवर्तन करके देख लीजिए आप, आप अपना हंड्रेड वन परसेंट देने की कोशिश कर लीजिए इसको बदलने के लिए, लेकिन आप उस चीज़ में बदलाव नहीं कर पाएंगे। थोड़ा सा आप इधर उधर यानी उस परिस्थिति में बदलाव करने की कोशिश कर सकते हैं, मगर होगा नहीं बिल्कुल भी। इसलिए कहा जाता है कि जो नियति में लिखा हुआ है वो तो भाग्य स्वरूप आपको मिलके रहेगा। बाकी अलग से जो कहते हैं कि हम आप परिश्रम करते हैं, मेहनत, अब देखिए ये अपने स्थान पर है, मेहनत करने वाले को भी अपने स्थान पे बहुत अच्छा फल मिलता है। लेकिन जो विधाता ने लिखित किया हुआ आपके जीवन में, तो आप देखिए लिखित क्या क्या होता है। देखिए लिखित तो एक आपका जीवन है जो कि एक समय अंतराल है, आप इतने समय अंतराल तक रहेंगे, ये भी लिखित है। और ये भी निश्चित होता है कि इतने समय के पश्चात आपका विवाह होगा, फिर पुत्र होगा, फिर आप इतनी आयु के पश्चात आपके घर में ये दुख आएगा, ये सुख आएगा, ये भी निर्धारित होते हैं सब चीज़। फिर मनुष्य ये सोचता है कि फिर इतना झोल जाल क्यों करना ऐसे जीवन में, इतना परिश्रम भरा काम क्यों करना, ये क्यों करना, वो क्यों करना। देखिए मानव जीवन है, अब आपको इसको हर प्रकार से बेहतर बनाने की कोशिश करनी पड़ेगी। ऐसा नहीं कि आप उसको भाई आप अमीर बनने में लग जाएं, अपनी आर्थिक स्थितियों में सुधार करने में लग जाएं, खूब पैसा धन पैसा कमाने लगे, ये ये चीज़ नहीं। अगर आपको एक अच्छा व्यक्ति बनना है तो आपको स्वयं के ऊपर कार्य करना पड़ेगा। अब जब आप अपने स्वयं के ऊपर कार्य करते हैं तो क्या होता है कि समय के अनुसार आपके व्यवहारिक जीवन में बहुत गजब का परिवर्तन आ जाता है। अब इससे होता क्या है, इससे होता ये है कि आप स्वयं के बारे में क्या अच्छा है क्या गलत है, किन चीज़ों को आपको अडॉप्ट करना चाहिए और किन चीज़ों को आपके अपने जीवन से निकाल देना चाहिए, इस पर बहुत ही बेहतर रूप से आप विचार विमर्श कर सकते हैं। एक समय के पश्चात अनुभव के द्वारा ये प्रमाणित होता है। अगर आप इस, इन, इस जीवन शैली में धीरे धीरे आगे बढ़ते रहेंगे तो ये सब चीज़ें आपको देखने को मिलेगी। अगर निरंतरता से अगर आप स्वयं के ऊपर कार्य करते हैं, अगर इन्वेस्टमेंट भी करना पड़े तो बहुत ही बहुत ही कमाल का होगा इस इस स्तर, इस स्तर पर। कैसे ये समझने की कोशिश कीजिए, ये चीज़ भी मैं आपको बताता हूँ। इन्वेस्टमेंट कैसे होता है मनुष्य के ऊपर। देखिए जैसे कि आपको कोई लैंग्वेज सीखनी है, बहुत ही अच्छी लैंग्वेज सीखनी है, जैसे इंग्लिश सीखनी हो तो मान के रखिए आप कहीं पर पैसे देकर कहीं इंस्टीट्यूट कोचिंग सेंटर कहीं जाते हैं तो कुछ महीनों के पश्चात आप कुछ ना कुछ 10 या 20 या 40-50% सीख ही जाते हैं। अगर सोचिए आप उस स्थान पर अगर 5 या 6 महीने साल भर चले जाते हैं तो कम से कम 80 से 90% आप उस चीज़ को अच्छे से कर सकते हैं। तो इसलिए कहा जाता है कि हाँ, कि इस जीवन में आप अगर आप इन्वेस्टमेंट कर देते हैं किसी चीज़ पर तो बहुत अच्छा रह जाता है। इसीलिए माता पिता अपने बच्चों को एजुकेशन देते हैं जिससे कि आप अपने अपने वे बच्चों को अच्छा पढ़ा सके। और इसी प्रकार देखिए ये चीज़ें आपके लिए बेहतर है क्योंकि ये स्वयं मनुष्य को बेहतर बनाने में बहुत सहयोगी होती है। दुख आना सुख आना ये एक पहलू है, जैसे कि एक तराजू के दो पलड़े होते हैं, कि कभी दुख का पलड़ा भारी होता है और सुख का पलड़ा कभी भारी हो जाता है, इस प्रकार से चलता रहेगा। लेकिन लक्ष्य एक ही रहना चाहिए, एक ही मनुष्य का एक लक्ष्य होना चाहिए कि अंतिम चरण में सभी को एक स्थान पर जाना है। उस चीज़ को कभी भी कभी भी किसी मनुष्य को बिल्कुल भी नहीं भूलना चाहिए। या आपको इस चीज़ की स्मृति हमेशा दिमाग में रहनी चाहिए। अगर ये स्मृति रहेगी कि मैं मरने वाला हूँ एक समय अंतराल के पश्चात, तो क्या होगा, इसका भय हर मनुष्य के भीतर रहने वाला कि एक पस, समय पश्चात मैं मरने वाला हूँ। इससे क्या होता है कि इसका भय रहता है कि आपको गलत कार्य नहीं करना, पाप कर्म नहीं करना है, इस चीज़ का भय बना रहेगा। अगर ये स्मृति भूल गए तो सोचिए आप कितनी गलत कार्य में उलझ जाएंगे, गलत तरीकों से पैसा कमाने लग जाएंगे, गलत लोगों की संगत में फंस जाएंगे। इसी प्रकार से आपका जीवन बर्बाद होता है समय के साथ। इसलिए आपको इस चीज़ को समझना पड़ेगा। और सुख और दुख दो पहलू है जीवन जीने के। अगर आप ज़्यादा सुख देखने के लिए भागेंगे तो दुख भी आएगा उसके पीछे पीछे। जितनी बड़ी खुशी होगी उसके पीछे एक दुख छुपा भी रहेगा आपके जीवन में। इसलिए आप समय अनुसार अपने जीवन में बदलाव कीजिए, अपने दृष्टिकोण को थोड़ा जरूर बदले, नाम जप जरूर कीजिए। नाम जप, गुरु मंत्र का उच्चारण, गुरु मंत्र अगर आपने धारण किया हुआ है तो जरूर कीजिए। नहीं हो सके तो एक प्रमाणिक गुरु जो आप चाहते हैं, ऐसा तो आपकी दशा से नहीं कर सकते आपकी, आप स्वयं चुने कि प्रभु इनको गुरु बनाना है, ऐसा होता है कई स्थानों पर। लेकिन विश्वास करें, परमात्मा को आप याद करें इस मामले के अंदर, तब आपको स्वयं गुरु मिलेंगे। इसलिए निरंतरता से आप प्रभु का भजन करने लगे और निरंतरता से प्रभु को याद करने लगे तो आपकी जीवन दशा बहुत जल्दी सुधरने लगेगी। आपको ये वीडियो कैसा लगा जरूर हमें जानकारी दें, और इस विषय के बारे में आप कुछ पूछना चाहते हैं, कुछ कमेंट करना चाहते हैं तो ज़रूर कमेंट करें और हमारे चैनल से जुड़े रहें। आत्मा का सफ़र मिलते हैं अगले वीडियो में, जब तक के लिए जय श्री हरि, ओम नमो भगवते वासुदेवाय।